ब्राइट फूचर स्कूल अफ स्टुडीज यह परिवाश आपको ध्यान में रखना है कि विशेशन क्या है जो संग्या और सरुनाम शब्दों की विशेशन कहते हैं उदारन जैसे पवन का कोट पुराना है वह आदमी अच्छा है रेखा ने आज नीली साडी पहनी है आपके सामने तीन उदारन लिखे हुए है पहला दिखावा है पवन का कोट पुराना है जो पवन का कोट है वह किस प्रकार का है पुराना है ठीक है तो कोट की जो विशेशता हो गई वह क्या हो गई कि वह कोट कैसा है पुराना है वैसे ही दूसरा उदारन लिखावा आप या फिर वह अच्छा आदमी है, है ना, तो जो व्यक्ति है, जो इंसान है, वह किस प्रकार का है, अच्छा है या बुरा है, तो अच्छा वो उसकी जो है, विशेस्था हो गई, ठीके, रेखा ने आज नीली साडी पहनी है, तो रेखा ने जो साडी पहनी है, उसका रंग कैस यह कैसा है निला है तो निला जो रंग है वो साड़ी की विशेस्था बता रहा है ठीक है तो जैसा कि हमने परिवाशान पढ़ा था कि जो शब्द संग्या और सरुनाम शब्दों की विशेस्था बताते हैं उन्हें विशेशन कहते हैं तो आपको यहां पर समझ में आया होग अब विशेशन के भेद, तो विशेशन के चार भेद होते हैं, ये भी आपको ध्यान में रखने वाली बात है, कि विशेशन के भेद कितने होते हैं, तो विशेशन के चार भेद होते हैं, पहला है गुण वाचक विशेशन, दूसरा है परिमान वाचक विशेशन, तीसरा संक इसकी परिवाशा देखेंगे हम ने इसके बारे में हम पढ़ेंगे संग्या व सरुनाम के गुण दोश आकार रंग स्वाद अवस्था काल काल यानिकी समय काल और स्थान आदी का बूध कराने वाले विशेशन को गुण वाचक विशेशन कहते हैं अब आपने देखा क्या क्या रेखा हो है परिवाशा में की गुण दोश ना संग्या व सरुनाम के गुण दोश आकार रंग स्वाद अवस्था काल मतलब समय और स्थान आदी का बूध मतलब बताने वाले या अवगत कराने वाले बूध कराने वाले विशेशन को गुण वा दयालू है तो रमेज जो व्यक्ति है किसी का नाम है यहाँ पर तो वहाँ व्यक्ति किस्टकार का है दयालू है मतलब वहाँ सब पर दया करता है तो दया जो दयालू है वहाँ क्या है गुण है तुम बैमान नहीं हो अब यहाँ पर जो बैमान लिखा हुआ है यह भी क्या है गुण है किसी का इस कमरे का फर्ष चिकना है तो जो कमरा है उसका जो फर्ष है वो उसकी विशेस्ता क्या हो गई चिकना उसने सुन्दर चित्र बनाया है ठीक है तो जो चित्र की विशेस्ता क्या हो गई सुन्दर तो गुण वाचक विशेशन यही होता है कि रमेश बड़ा क्या हुआ स्थरुनाम की माप तोल माप तोल याने की परिमान का बोध कराने वाले विशेशन को परिमान वाच्चा विशेशन कहते हैं पहले ही लिखा हुआ है परिवाशा में मापटोल, देखो पहले हैं लिखा हुआ है दुकान से 5 किलो चीनी लाओ, अब चीनी हमें लानी है लेकिन चीनी का जो परिमान वह कितना है 5 पाँच किलो माप तोल लिखा हुआ है तो चीनी हमें दुकानदार तोल करें देता है तो क्या लिखा हुआ है आपर की दुकान से 5 किलो चीनी लाओ तो जो चीनी का परिमान क्या है 5 किलो है ना तो यही क्या हो गया परिमान वाचक विशेशन हो गया अगला उदारण है उसकी कमीज में दो मीटर कपड़ा लगेगा अब किसी की कमीज सिलना है दरजी को तो उसकी कमीज में उसको कितना कपड़ा लेना पड़ेगा दो मीटर है तो जो दो मीटर है वह क्या हो गया परिमान यहने कि मापतुल देखाओगा आपने कपड़ा हम जब लेने जाते हैं दुकान पर तो वो मीटर में ही हमें मिलता है तो दो मीटर यहाँ पर क्या हो गया परिमानवाचे क्विशिशन हो गया फिर है मुझे एक गिलास पानी दो अब यहाँ पर जो एक गिलास लिखा हुआ यह वह क्या है परिमानवाचे क्विशिशन फिर है अभी हमें थोड़ा समय लगेगा फिर है अब परिमानवाचे क्विशिशन दो प्रकार का होता है वह भी हम इसमें देखेंगे अब दो प्रकार कौन-कौन से है पहला प्रकार है निश्चित परिमानवाचक विशिशन दूसरा लिखा हुआ हुआ है अनिश्चित परिमानवाचक विशिशन कहते हैं अब देखो निश्चित जो कि क्या है फिक्स है ऐसा बोध करा जैसे कि इस पेकेट में 200 ग्राम चाय है अब देखो एक चाय है चाय का जो परिमान है वह कितना हो गया 200 ग्राम है ना तो यह क्या है बिलकुल निश्चित मातरा है कि हाँ उस चाय का पेकेट है जो उस च आगला हे राशन काड़ पर हर महिने दो लिटर तेल यह भी नाथ तो pastor कर देये जाता है तो तो कैसा है तेल की मातरा अश्रेट कितनी हैं दो लिटर वो क्या हो गया निस्चित परिमान वाचक विस्याश्ण फिर है घर का सारा काम मुझे करणा पड़ता है तो यहां पर फिर दूसरा भाग है या भेद है अनिश्चित परिमान वाचक विशेशन अब यहाँ पर निश्चित में सब कुछ जो मातराई दी थी हमने उधान देखे थे उनमें जैसे चाई की मातरा निश्चित थी देल की मातरा निश्चित थी आटे की मातरा निश्चित थी अब यहा परिमान वाचक विशेशन कहते हैं, जैसे कुछ समय बाद सब खीक हो जाएगा, अब यहाँ पर लिखाए कि कुछ समय बाद सब कुछ हो जाएगा, अब समय बाद ठीक हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर समय नहीं बताया गया, कुछ समय या तो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, य अगला है थोड़ा पैसा है उसका दिमाग फिर गया अब पैसा है ना धन है तो यहां पर जो पैसा है वो कितना है थोड़ा थोड़ा यानि एक रुपया भी हो सकता है, एक लाग भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर वह निश्चित नहीं है, अगला है, रवी के पास धेरों पुस्तके हैं, अब धेरों पुस्तके जो लिखा है, धेरों, है ना, धेर यानिकी, बहुत सारी, तो यहाँ भी क्या है, अ अनिश्चित है, अब ढहर सारी में पता नहीं कितनी है उसके पास, तो ढहरों जो शब्द हैं, ढहर सारी, बहुत सारी, वो क्या हो गया अनिश्चित परिमान वाचक विशेष सारी, अगला एक उधरन दिया हुआ है, बारिश में टनों आनाज परबात हो गया, अब टन है ना जो कि क्या है परिमान है लेकिन कितना एक टन दो टन तीन टन पता नहीं है तो यह क्या हो गया अनिश्च यानि कि जो आनाज परबाद हुआ है उसकी मात्रा निश्च नहीं अगला जो विशेशन का भेद है वह है संख्या वाचक विशेशन इसकी परिभाशा है संग्या वा सरवनाम की संख्या का बोध कराने वाले विशेशन को संख्या वाचक विशेशन कहते हैं जैसे कि संख्या वाचक विशेशन इसके नाम से ही सपस्ट है कि इसमें हम क्या देखेंगी संख्या यह संख्या का बोध हमें होता है संग्या वपस्तरवणामिन की संख्या का बोध कराने वाले विशेशन को संख्या वाचप विशेशन कहते हैं जैसे सडक पर सेकडो आदमी जा रहे हैं पहला उधारन जो लिखा है सडक पर सेकडो आदमी जा रहे हैं सेकडो याने की सो तो सडक पर जो आदमी जा रहा है या वेकती जा रहा है उनकी संख्या कितनी है सो सेकडो याने की सो फिर है बहुत से लोग विलकुल काम नहीं करते हैं तो बहुत से लोग या बहुत से जो है यहाँ पर संख्या बाचा कृषिशन फिर है फुटबॉल ही टीम में ग्यारह खेलाडी होते हैं, अब जो फुटबॉल की टीम है, उसमें 11 है ना, क्या लिखा यहाँ पर 11 है, 11 क्या है एक संख्या है ठीक है तो यह है क्या हो गया, संख्या वाचक विशेशन हो गया, गली में 5 मकान हमारा जो 5 मतलब 5 वी नमबर का ठीक है तो संख्या वाचक विशेशन क्या आगया है यहाँ पर माच्वा पिर संख्या वाचक विशेशन भी कितने प्रकार का होता है दो प्रकार निश्चित संख्या वाचक विशेशन और अनिश्चित संख्या वाचक विशेशन इसे की यहाँ पर उधारन दिया है दूसरे संक्या का बोध कराते हैं वे निस्चित संक्या वाचक विशेशन कराते हैं है ना जैसा अभी हमने कुछ देर पहले निस्चित परिमान वाचक विशेशन और निस्चित परिमान वाचक विशेशन में देखा था ठीक उसी प्रकार का यहीं पर भी है, क्या बताया है कि जो विशेशन अपने विशेशी की निश्चित संक्या, निश्चित संक्या मतलब जो संक्या फिक्स है, है ना, निश्चित संक्या का बोध कराते हैं, वे निश्चित संक्या वाचक विशेशन होते हैं, जैसे बाहर दो आदमी जगड रहे ह अब यहाँ पर साब साब शब्दों में बोला गया है कि जो आदमी जगड रहे हैं वो कितने हैं दो है यानि उनके संक्या निश्चीत है फिर अगला अधारन लिखा हुआ है मुझे एक हजार रुपे की जरूरत है तो यहाँ पर किसी को जरूरत है लेकिन यहाँ पर बताया मातरा बतायी गई है वह क्या है एक हजार रुपे फिर हमारा दूसरा घंटा कला का है हना अब हमारा दूसरा घंटा यहाँ पर भी क्या है निश्चीत है कि जो पहला और दूसरा तो यहाँ पर लिखा गया है दूसरा घंटा यहने कि दूसरा जो काल खंड है वह क्या है कला कला मतलब आर्ट्स ठीक है तो हमारा दूसरा घंटा यानि कि दूसरा जो पीरेड है वह किसका है कला का है तो कौन सा है दूसरा दूसरा क्या है निश्चित है इस बिल्डिंग में तीसरी मंजिल पर वह इस बिल्डिंग में तीसरी मंजिल पर रहता है कोई विक्ती रह रहा है किसी बिल्डिंग में लेकिन किस मंजिल पर रह रहा है वो यहाँ पर बताए गया निश्चित मातरा यहाँ पर किस पर तीस रिवल तो यह क्या हो गया निश्चित संक्या वाचक विशेशन फिर अगला है अनिश्चित संक्या वाचक विशेशन जो व यहां पर क्या है अनेश्रत मतलब हजारों में एक हजार भी हो सकते हैं 2000 24000 दसजार 1950 जार भी हो सकते हैं लेकिन यहां पर संख्या नहीं il كटैना 5000 दोजार 3000 कुछ भी हो सकता है मैं लेकिन फिक्स नहीं फिर है सेकडो पशु बाड में बह गये हैं सेकडो अभी मैंने कुछ देर पहले बताया था सेकडो मतलब सो तो सो आदमी बाड में बह गये है ना सेकडो 900 भी हो सकता है या 700 भी हो सकता है ठीक है कुछ लड़कियां कमरे में शोर मचा रही है अब कुछ है न, यह क्या है, अनिस्चित है, कुछ मतलब एक, दो, दस, पंदरा, कुछ भी हो से रहे, आज यहाँ कम लोग आये हैं, है न, कम कितने हैं, एक कम आया है, दो कम आया, तीन कम आया, पता नहीं कितने कम आये हैं, लेकिन कम आये हैं, तो यह क्या है, अनिस्चित है ब्लास्ट जो बेहदे विशेशन का वह क्या है सारुनामिक विशेशन जब कोई सरुनाम शब्द संग्या की और संकेत करता है तो उसे सारुनामिक विशेशन कहते हैं किसी को बताया गया कि वह यह काम है ना यह काम अब काम का नाम यहाँ पर नहीं बताया गया लेकिन काम कोई सा भी हो सकता है कि वह जगा मुझे अच्छी लगती है अब किसी जगा का नाम नहीं बताया लेकिन उस जगा पर जाना उनको पसंद है तो क्या बता है यहाँ पर वह हुआ है कि वह यहां काम नहीं कर सकता तो यहां पर यहां जो शब्द है वह क्या है सारुनामिक विशेशान